हेलो फ्रेंड बेलकम टू माई यूटूब चैनल बीवी से स्टेडी क्लासेश तो फ्रेंड्स आज की क्लास में हम पढ़ेंगे वाट इस देयर टू इसका मेंस होता है वाली क्या बात है जैसे हम कभी किसी से कुछ बात कहते हैं या हसने लगे कुछ बात हो जाए तो हम अचानक से कह देते हैं इसमें हसने वाली क्या बात है तो फ्रेंड्स कुछ ऐसे ही सेंटेंस आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे तो आईए आज की क्लास की एडेंटिवा रूल देखते हैं पहचान होती है वाली क्या बात है और रूल होता है what is there to प्लस वर्व का first form प्लस object इसका use हम happiness या अश्चर चकित होने पर करते हैं तो आईए कुछ example के माध्यम से समझते हैं जैसे इसमें हसने वाली क्या बात है what is there to love जब कहीं हम कुछ भी बात कर देते हैं और वहाँ पर हसने वाली बात नहीं होती बट कोई हस देता है तब हम ऐसे sentence का use करते हैं इसमें हसने वाली क्या बात है what is there to love नेस्ट है इसमें रोने वाली क्या बात है what is there to cry इसमें रोने वाली क्या बात है what is there to cry नेस्ट है इसमें सर्माने वाली क्या बात है What is there to sigh? नेस्ट है इसमें बताने वाली क्या बात थी What was there to tell? यह past का है, इसलिए इसमें was का use हो रहा है तो इसमें बताने वाली क्या बात थी What was there to tell? Next है, इसमें पूँचने वाली क्या बात है What is there to ask? इसमें पूँचने वाली क्या बात है What is there to ask? तो friends, आज के लिए बस इतना ही यदि वीडियो पसंद आए तो like, share, comment, subscribe चैनल को जरूर करें और ये example दिये गए हैं इन्हें translate कर हमें comment session पर जरूर बताएं तो friends, इसी प्रकार और sentence बनाएं और practice करें Happy learning English, thank you so much for watching, bye bye